सब्सक्राइब कीजिए बिल वर्टन को टैप कीजिए और देखते रहें लेटेस्ट फैशन सो ट्रेंडे वीडियोस को नमस्ते फ्रेंड्स वल्कम बैक टो अमेजिंग मुमिन्स वर्ल्ड हिंदी चैनल आज की इस वीडियो में मैं लेकर आए हूँ वेजटेबल प्रिंटिंग विद फैब्रिक पेंटिंग यह बहुत ही आसान है सब जीओ से हम ब्लॉक बना कर हम इसके उपर प्रिंटिंग डालते हैं जैसे कि इस प्रोजेक्ट में मैं पोटेटो यानी आलू ले रही हूँ और यह मेरे दुपटा है चेक कीजिए अमेजिंग आर्ट्स ब्यूटी और क्राफ्ट चैनल को वाच कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सब्स्राइब करना मत भूलिए सपोर्ट करने के लिए शुक्रिया तो चलिए शूरू करते हैं आज की इस वीडियो में ब्लैक कलर का फैब्रिक पेंट ले रही हूँ और एक स्पॉंज के उपर मैं डाल रही हूँ आपके पास स्पॉंज अवेलिबल नहीं है तो 3-4 लेयर का कॉटन फैब्रिक भी डाल सकते हैं या तो जूट फैब्रिक भी यूज कर सकते है अब ये आलो के उपर मैं डिजैन बना रही हूँ आपको जो डिजैन अच्छा लगता है वो ऐसे मार्क कीजिए इसका जो एक्स्ट्रास है न उसको हम कट कर देंगे ऐसे ही हम डिजैन का ब्लॉक्स बनाएंगे ये देखिया ऐसे दिखती है अब दुपटा के इजिंग के उपर मैं एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ एक रिफरेंस लाइन है अब मैं आली को पेंट के उपर ऐसे रखते हुए थोड़ा प्रेस करती हूँ देखिया ऐसे निशान बान जाती है बिल्कुल लाइन के उपर रखते हुए ऐसे प्रिंटिंग देने का है आप कुछ भी डिजैन बना सकते हैं ऐसे ही आप इस आड़े के उपर भी डिजैन कर सकते हैं 4-5 लाइन्स पानाते हुए यह आप किसी तरह भी फैब्रिक्स के उपर कर सकते हैं बट ध्यान रहिए कि नीचे पुरानी बेटशीट डालना मत भूलिए या फिर जूट भी यूज़ कर सकते हैं आप इसको सब फैब्रिक्स यानि शिफोन, जॉर्जट, क्रेप, कॉटन, रॉसल, टैसर किसी के उपर भी आप ट्राइ कर सकते हैं अब मैं थर्ड लाइन स्टार्ट कर रही हुँ नीचे सेकेंड लाइन को बेस करते हुए ऐसे इसके उपर प्रिंटिंग देने का है यह आप चाहें तो कर्टीन, बेटशीट, पिलो कवर्ज, किसी तरह की पैटन को अब अच्छी तरह सजा सकते हैं और यह चुटकियों में बन जाती है इधर मैं सिंगल कलर यूस किया है अब साड़ी की बीच में बूटिया का ऐसे बनाते हैं और दिखाती हूँ ऐसे ही बॉटर बना के, अब मैं जो दिखा रही हूँ, ऐसे बोटी बना सकते हैं है ना बहुती सुंदर इसी पैटर्न को यूस करते हैं, मैंने डिजैन किया है टी शेट के उपर, दुपटा के उपर भी प्रिंटिंग किया है मगर आप मल्टिपल कलर्स यूस करते हुए, इस पैटर्न को डिजैन कर सकते है यह मैंने मल्टि कलर्स यूस करते हुए, ब्लाव स्पीस को डिप्रिंट किया है तो फ्रेंट्स आप भी ट्राइ कीजिए, एफोप यह मेरे वीडियो आपको पसंद आई प्लीज लाइक कीजिए, शेर और सब्सक्राइब, अब तक के लिए इतना है, फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ See you all, bye for now